दोस्तो उरिशा भारत का एक ऐसा एकलोता राज्य है जिसके जंगल में दुनिया के सबसे जादा साब पाई जाते हैं दरसल दोस्तों यहां एक नाग रेलवे ट्रैक में आकर मर गया फिर उसकी नागिन ने जो किया उसे देख आप भी हैरान रह जाओगी इस घटना को सुनने से पहले जो भी महादेव के सच्चे भक्त हैं कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव आवश्य लिख दे दोस्तों ओडीसा के नादारामपुर में शालीनी नाम की एक लड़की अपने माबाप के साथ सरोधा नाम के गाउं में रहती थी शालीनी हर किसी की मदद के लिए हर समय तयार रहती थी और किसी के भी साथ हो रहे अन्याय का वो विरोध करती थी यही कारण था कि शालीनी के बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे एक बार बचपन में शालिनी करीब आठ साल की थी तब वो अपने आंगन में दूद पी रही थी परंतु अचानक उसके हाथ से दूद का गिलास छूट गया और दूद जमीन पर बिखर गया वहीं शालिनी से कुछ दूरी पर जाडियों म बिखरा दूद देख वो तुरंत शालिनी के पास आ गये और दूद पीने लगे वहीं शालिनी उन नागनागिन को देखकर डरने की बजाए बड़ा ही खुश होकर उन्हें देख रही थी दोस्तो उस दिन से वो हमेशा उस नागनागिन के जोड़े के लिए अपने हिस्से का दूद एक कटोरी में भर कर उसे रख देती आंगन में और वो नागनागिन का जोड़ा आकर उस दूद को पी भी लेता एक बार जब शालिनी अपने कुछ दोस्तों के साथ कोलेज जा रही थी तब ही रास्ते में उसने तीन लड़कों को एक लड़की को परिशान करते ह हुए देखा बाकी के स्टूदेंट्स वहां जो भी हो रहा था उसे देख नजर अंदास कर आगे भढ़ रहे थे परन्तु शालिनी उसके सामने हो रहे दुराचार को देख सहन नहीं कर पाई और अपने दोस्तों के साथ कूद पड़ी उस लड़की को बचाने उसने उन त दीन लड़के वहां से चुपचाप निकल गए परन्तु कोलेज जाते वक्त शालिनी के एक दोस्त ने कहा कि तुम्हें थोड़ा सावधान रहना होगा क्योंकि जिन लड़कों को तुमने मारा है उन में से एक गाउं के अमीर मुख्या का बेटा है और तुम से जरूर वो बदला लेने की कोशिश करेगा इस बात पर शालिनी हस दी और बोली तुम मेरी चिंता मत करो मैं फिर से उसका बुरा हाल कर दूँगी दोस्तो एक बार शालिनी को उसके एक्स्ट्रा क्लास के कारण कोलेज में थोड़ी देर हो गई उसके घर की तरफ होते हुए जाने वाल वो शालिनी से बदला लेने का इntजार कर रहे थे और अब उन्हें बड़िया मौका मिल चुका था उन्होंने शालिनी को जबरदस्ती पकड लिया और रेल्वे पटरी की दूसरी और सुनसान जंगल की तरफ ले जाने लगे जैसे ही वो शालिनी को पकड़ कर रेल्वे ट् अच्छाई किसी न किसी तरीके से आपके पास लोट कर आही जाती है ऐसा ही कुछ शालीनी के साथ हुआ वो नाग नागिन का जोड़ा शालीनी को बचाने ही आया था भयंकर फन फैलाए नाग नागिन के जोड़े को देख तीनों लड़के डर गए और शालीनी को भागने का अच्छा खासा मोका मिल गया, वो खुद को बचाने के लिए अपने घर की और तेजी से भाग ली, परंतु उन लड़कों को नाग नागिन के जोड़े ने कहीं पर भी जाने नहीं दया, परंतु तभी अचानक उन में से एक लड़के ने बड़ा सा पत्तर उठा कर नाग के स थोड़ा, उन्होंने ट्रेन की पट्री पर नाग के शरीर को डाल कर ट्रेन के नीचे उसे कुचलवा दिया, नागिन दूर जाडियों में छुपकर ये सब देख रही थी, नागिन बहुत गुसे में थी, जब वो लड़के अपने घर जा रहे थे तो नागिन भी उनके पी किसी ने बहुत सही कहा है कि किसी भी जानवर से यदि तुम प्यार करो तो उसमें इनसान से भी जादा वफादारी आ जाती है, क्या आप इस बात से सहमत हैं, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर से बताईएगा, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे एक हदेर लिखना बिलकुल भी ना भूले, जल्द मुलाकात होगी आप से किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद